लगतार बढ़ती जा रही ठंड से हमाचल के उपरी हिस्सों में व्यापारियों और मजदूरों की मुश्किले बढ़ गई है ठंड के कारण मजदूरों को मजदूरी करना मुश्किल हो गया है वहीं बाजार में भी लोगों की आमद कम होने से व्यापारी मायूस है पहाडों पर ठंड का प्रकोप लगातार बढ़ने से जन जीवन पटरी से उतर गया है व्यापारियों और मजदूरों का ठंड के कारण धंदा चौपट होता जा रहा है अधिक ठंड के कारण लोग घरों से खरिदारी के लिए बाजार नहीं निकल पा रही है इस वज़ा से बाजारों में सनाटा पसरा हुआ है दुकानदारों को दुकानों के आगे आगताप कर दिन गुजारना पड़ रहा है ऐसे में उप्रीक्षेत्र के व्यापार पर भी प्रतिकूल असर पड़ रहा है दूसरी और मज़़ूर तबके की भी मुश्किलें बढ़ गई है अधिक थंड की वज़ा से उन्हें काफी मुश्किलें पेश आ रही है मज़़ूरों को इस हालत में खाने के भी लाले पड़ गए है रामपूर व्यापार मंडल के प्रधान वास्थानिय व्यापारियों का कहना है कि इस साल थंड ने रिकॉर्ड तोड दिया है उन्होंने कहा कि थंड की वज़ह से लोग खरीदारी करने बाजारों में नहीं आ रहे है उन्होंने कहा कि दुकानदारों को दुकानों के आगे आगताप कर दिन गुजारना पड़ रहा है प्रेजिनेट बेपार मुनलल रामपूर इस साल सबसे ज़्यादा सर्दी पड़ रही है आज तक कभी इतनी सर्दी नहीं हुई इस सर्दी के वैसे लोग घरों से बाहर नहीं निकल रहे है और पजार बिलकुल मंदा है, मार्किन में कोई काम नहीं है जिसकी वैसे बेपारियों को भी लॉस हो रहा है मेरा नाम जैभगवान बंसल है, मैं रामपूर निवासी हूँ और आज कल हमारे इलाके में बहुत ठंड पड़ रही है कई वर्षों बाद इतना शर्द मौसम देखा गया है इस इलाके में सभी इस सर्दी से परशान है और शहर में कारोबार भी बहुत घट गया है और आने वाले समय में भी जैसा कि प्रिडिट किया गया है कि ज्यादा सर्दी बढ़ने वाली है इस से खास कर गरीब लोगों की मुश्कलें बहुत बढ़ रही है और सर्दी में उन्हें बहुत कटनाईयों का सामना करना पड़ रहा है आगे उमीद है कि जैसा कि प्रिडिक्शन भी है शायद कर तिस के बाद कुछ मौसर में बदलाव आए और ठंड भी कमी हो मेरा नाम राजश गुप्ता रामपूर बशेयर से हूं ठंड का इतना कह रहा है कि सुबह घर से बाहर निकलना भी मुश्किल हो रहा है सिटी चैनल के लिए रामपूर से विशेशर नेगी की रिपोर्ट